सच्चुरिया काल जीदा खालस टीवी देखनवाले देश दुनियां दे साड़े सारे दर्शकांदा बहुत बहुत स्वागत है मंजाब्दियां वडियां खबरांदेस खास बुलेटन दिनाल मेहर शरन कौर आज 12 मार्च दिन मंगलवार नानकशाही सम्मत 555 दि मताबिक आज उनत्ती फग्गन हो गया खबरांदेस खास बुलेटन दि वेच थोन सारियां वडियां ताजा ते एहम खबरांदास ननेया सब्तो बला मौसम दी ताजा जान कारी मौसम बिपाग दी 11 मार्च वाली में दी पविखवाणी ता सही साबित नहीं होई हुण ताजा पविखवाणी दी मताबिक कल 13 मार्च नू पूरे पंजाब दिवेच में पवेगा कालू मीदे नाल तेज हवावा दी वी पविखवाणी कीती गई है तिल लंगे कल सौंबारनू पंजाब दिवेच तापमान 1.6 डिगरी होर वद गया इस दासर पूरे पंजाब दिवेच देखिया जा सकदै सब्तो काट तापमान मोगा दा 9.3 डिगरी दर्ज कीता गया ज परदेश देविच गर्मी ने पूरे तेवर्द खौने शुरू कर देते ने वाद तो वाद तापमान 6 डिगरी तक पहुंच वी गया दो दिना दे अंदरे थे 4 डिगरी तापमान वद या है राजस्तान देविच परसों 14 मार्ज तक मौसम साफ रहेगा उस तो बाद पच अच्मी गर्बडी दा असर मुर्तो शुरू होन दी संभावना जिताए गई है खबरां दे वेच आज दी सब तो वड़ी खबर थो अनु दासते ने हां केंदर सरकार ने लोगसबा चोना तो पहला मास्ट स्ट्रोक मार्या है कल शाम नू नागरिकता सोध कानून यानके CAA 2019 पूरे देश दे वेच लगू कर देता है किंद सरकार ने चार साला बाद इना नेमा नो नोटिफाई किता है हालांके 4 साल पहला ही विवादित कानून पास हो चुक्या सी पर एक्ट दे नेम कल नोटिफाई कीते गयने इस कानून दे अमल वेच और नाल पाकिस्तान, मुस्लिम परवासियां हिंदू, सिख, जैनी, बोधी, पार्सी ते इसायां दिले पारत दी नागरिक्ता हासल करन दरा पद्रा हो गया नागरिक्ता सोध कानून लग्गू करन तो पहला कल एहतियाद वजों, राज्तानी दिल्ली देश शाहीन बाग जामियां ते होर इलाक्यां देविच जित्थे जित्थे सी एए विरुधी वड़े परदर्शन होए सान उत्थे सुरख्यावदा आदती गई है, विरुधी त राने थे सडकां ते उत्रन दा एलान कर देता है, ग्रैम अंत्राले दे बुलारे ने कहा के नोटिफाई कीते निमा जिनानून नागरिक्ता सोध नेम 2024 नाम देता गया, उना दे तहत सी एए दोहुजार नी अदीन योग व्यक्ती पार्ती नागरिक्ता हासल कर सकनगे, अर राश्ट्रपती ने इसनू रस्मी मन्जूरी विदे दती सी, पर देश दे कई हिस्सेयां दे विच एक्ट खिलाफ होए वड़े रोज पर दर्शना, ते कई विरोधी पार्तियां वलो कानून नू पकपाती दसंतो बाद सरकार ने नेम नोटिफाई करन तो हाथ पिछां क पिछले सन, नेमा दी अनहोंद विच नागरिक्ता सोध एक्ट होन तक अमल दे विच नहीं आया सी। CAA छेती ही लागू कार दता जावेगा, आखिरकार 11 मार्च 2024 CAA पूरे देश ते वेच लागू कार दता गया है। CAA पूरे दे विच नागरिक्ता सोध एक्ट दे नेम नोटिफाई करन दी टाइमिंग सपष्ट रूप दे वेच खास करके, पच्छमी बंगाल ते असाम दे वेच आउधियां लोगसबा चोणा दे तरूवी करन दी कोशिश है। Congress दे जनरल सकतर केसी वेणु गोपाल ने किहा है के चार सालांदी दे रीख्यों। the act had been passed in the parliament four years and three months before why this delay the government day if the government has they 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 have some sincerity on this issue they could have done this order four years before they could have been enacted this rule four years before they didn't just before the election announcement two three four days before the election announcement doing all this thing only one agenda to to diversify to divert the entire attention of this current issues it is clear-cut diversity tactics to divert attention from the supreme court verdict on electoral bond today where is the answer for that where is the answer Congress leader दिग्विजे सिंग ने भी स्वाल चुके ने पहली बात तो यह है इतना विलम क्यों किया और अगर विलम किया तो चुनाओ के बात क्या दिक्कत थी उनका एक मात रुद्देश होता है हर मुद्दे को हिंदु मुसल्मान में मातो है बात यह है बात यह है बात यह है समिधान में हर व्यक्ति को अपने धर्म को पालन करने का रिकार है इसलिए अगर किसी कानून में धर्म के आधार पर यह तह करे जाए किया जाएगा कि कौन नागरिक बन सकता है कौन नहीं बन सकता है मेरे मत में यह भारती सम्विधान के खिलाफ है पंजाब दे वेच साबका उखमुख मंतरी ते कॉंग्रिस MLA सुखचंदर सिंग रंदावा ने वी अजही प्रतिगर्या दिन्दय के हैं के पामे मोदी सरकार जो मर्जी कर लवे लोका ने अपना फैसला कर रखे बहुत कुछ होगा और बीजेपी की कॉवर्मेंट डेस्परेट हुई है और ऐसे कई और अनॉस्मेंट होंगी जो कॉवर्मेंट कोर्ड अफ कंडक्ट से पहले दो-तीन दिन पहले ऐसी करती है तो इसके बारे में तो इसकी धर रहे हैं कि पता ने लोग क्या करेंगे और लोगों ने अपना मन बना लिया है ऐसे काम करने चाहिए जो लोग जात करें कॉवर्मेंट मंत्री आतिशी ने कहा कि कुछ दिना बाद लोगसभा चोना होनिया ने की सपष्ट करदा है तुसी समझ सकते हो दस साल से मोधी जी सरकार चला रहे हैं अब लोगसभा चुनाव आने के मात्र कुछ दिन पहले C.E.A. को कानून के तोर पे लाया जाता है ये क्या दिखाता है ये दिखाता है कि मोधी सरकार को पता है कि उन्होंने दस साल में कोई काम ने किया उन्हें पता है कि उनको चुनाव से पहले आज देश की जनता को कुछ कहने के लिए नहीं हम C.E.A. के कानून का पुरजोर विरोध करते हैं क्यूं क्यूंकि आज इस देश का युवा बेरोजगार है आज इस देश में रहने वाले गरीब के पास घर नहीं है आज महंगाई का दर बढ़ रहा है तो मोदी जी और देशों के अल्प संखिकों को भारत लाकर और उनको नागरिक्टा देने के बजाए हमारे देश की उमाओं को नोकरी देना हमारे देश के आम परिवारों को महिंगाई से निजाथ दिलाए हमारे देश के गरीब परिवारों को घर दिलाए, अपने उपर छट दिलाए यह तो मोदी जी नी दसाल से किया नहीं है अब वो कहने हैं कि पडोसी देशों से अलक संख्गेकों को भारत रिखे आई है क्यों कि उन्हें अपना वोट बैंक बढ़ाना है क्योंकि उन्हें लगता है कि भारत के लोग तो वोट नहीं देंगी उन्हें तो और लोगों को भारत आई अरीद रशीद फरंगी महाली ने के है किसानू पता लगया के CAA नू लागू कारदता गया है उन्हें ने अपने पाई जारे दे सारे लोका नू शांती बनाए रखन दी अपील की थी दिल्ली दे वेचे केडे केडे इलाक्यां दे वेचे सुरख्या वदा आई गई है नौर्थ इस्ट डीसीपी जो ए टिर्की ने दसया हम लोग पहले से प्रकॉशन लेके चल रहे थे और इसलिए हम लोग ये काम और किया कि जो हमारे जो पोटेंशिल ट्रबल मेकर्श हैं और जो मेरे नोन करिमिनल जे उण लोग को हम लोग ने टागिंग किया है बहुत ही अच्छे तरह से और हमारे जो बीट कॉंस्टबल्स हैं सब हमारी बात्चीज चल रही है और हम लोग सोशल मीडिया पर नजर गड़ा के रखे हुए हैं कि सोशल मीडिया पर कोई भी आडवर्स या कोई अब्जेक्शनल पोस्त आता है तो उस पर भी तुरंद कारवाई करेंगे फ्लाग मार्च मेरे जिले में पिछले दो दिन से चल र रखेंगे तो ड्रोन से भी हम लोग नजर रख रहे हैं और I am very sure कि हम लोग ने इस बार जो पहले कदम उठा लिया जो पहले हमने effort कर लिया है that is going to give us good results और कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी एक्स्टर फोर्स से ही मैं फ्लाग मार्च कराता हूं दो दिन से मैं करा रहा था और कल से मुझे थोड़ी ज्यादा एक्स्टर फोर्स मिलेगी हमारी visibility on the street दोनों चीज के लिए एक तोरी assurance करने के लिए दूसरा डेटारंस भी है कि जो बदमाशी करेगा उसको हम लोग नहीं बख्षेंगे उद्र पच्मी बंगाल दी मुख मंत्री ममता बेनर्जी ने लोकानू इसमुद्धे ते गुम्रा करंदा बीजेपी ते दोश लाया ममता बेनर्जी दी अगवाई वाली त्रेन मुल कॉंग्रस दे वलनों शुरू तो ही CAA दा विरोध कीता जारे है पिशली यान लोकसबा चोणा ते पच्छमी बंगाल दीयां सेंबली चोणा दे वेच बीजेपी ने विवादित CAA नू अपने परमुख चोण वादे वजों उबार्या सी ग्रै मामलें बारे मंतराले दी 2021 वाई दी सलानना रिपोर्ट मुताबिक तिन मुल्क जड़े हैगिन अफगानिस्तान बंगलादेश अते पाकिस्तान एत्थों दे गैर मुस्लिम का टिगेंटी पाई चारा नाल समन्दित कुल 1414 विदेशी नागरिकानू नागरिकता एक्ट 1905 तैतर जिस्ट्रिशन जा कुदरती तौरते पारती नागरिकता दित्ती गई है ते विरोधी ते रर दे वल्लों जिड़ा ये अल्जाम लाया जा रहा है टाइमिंग ते स्वाल चुके जा रहे हैं के CAA नू लोगसभा चोणा तो एन पहला लागू करके बीजेपी इसता सियासी फायदा चुकना चाओं दी है ता इसते किंद्री ग्रैम अंतरा ले दा ज खोशने उना दे एक वीडियो भी सामने आया है के हुण उना नूवी पार्ती नागरिक किहा जावेगा मामतब एनर्जी ने सपष्ट किता है के JCAA पक पाती होया ता इसता विरोध किता जाओगा पंजाब आसियां दे लई चिंता परी एक खबर है के पंजाब दे वेच आ आज ते कल बारां ते 13 मार्च नू सुबे पार दे विच रोज पर दर्शन करन दा एलान किता है जथे बंदी दे लीडरां दे वलों आज दपैरतों सरकारी बसां दी सर्विस बंद कर दती जावेगी चक्का जाम किता जाओगा उस तो बाद बस कामियां दे वलों कल 13 मार् आज वी करनगे यूनियन दे इस वड़े एलान तो बाद सुबी दे ट्रांस्पोर्ट विपाग दे डारेक्टर ने जथे बंदी नाल हंगामी मेटिंग वी आज जस साध लई है पर इस मेटिंग दे विच गल किसे तन पतन लगन दी संभावना काट ही दखाई दन दी है त डühे दो दिन सरकारी बसा बादरायन करके स्वारिया नू जाहिर तोर ते दिखतां दा सामना करना पवेगा क्योगे है गे वीग डे ने वीकेंड होनदा फिर वी थोड़ी बहुत राहत लोका नू मिल जांदी है पड़ेडे मुलाजम सरकारी बसा राहीं ही सफर कार दे ने के आज 12 मार्च नू कामकाजी कांटे खतम हों तो पहला स्यासी पार्टियानू चोन बॉंडा राही मिले फंडा नाल समंदित वेरवे चोन कमिशन नू दित्ते जान। के आज 12 मार्च नू कामकाजी कांटे खतम हों तक देन दे निर्देश नित्तेने। SBA ने 3 जून तक मौलत मंगी सी पर सुप्रीम कोट ने चंगी चार्चाम कर देयां अर्जी खारज कर देती हैं। इसते कॉंग्रस लीडर राहुल गांधी ने वड़ी प्रतिकरिया दिन्देयां के हैं। के चोन बांड स्कीम देश दा सब्तो वड़ा कुटाला साबित हो सकती है। राहुल गांधी ने क्या के जेडे स्विस बैंकां तो सौधना दे अंदर काला तान लेओं दे वादे नाल सत्ता विचाए सान। और ना अपने बैंक दा डेटा सुप्रीम कोट तो लुकों ओन दे लेई ए हर्बा वरतिया। एसी तरह CPM लीडर सितरा में येचरी ते समाजवादी पार्टी दे मुखिये खलेश यादव नेवी चोन बॉर्णा दे वेर्वियां बारे कल सुनाए सुप्रीम कोट दे हुकमा दे खुशी जाहिर केती। उन्हाने किया कि स्यासी फंडिंग दे वेच पार्ट दर्श्तावल एक वड़ा कदम है। पार्ट परदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने लंगे शिनिचरवार नो अरुनाचल दे वेचर सेला सुरंगदा अधकाटन कीता सी अते चीन ने पीम मोधी दे अरुनाचल दौरे ते सक्त इतराज जिताया है। ये इलाका साड़ा है चीन दा है। पारदियां इहरकता सरहादी मसले नो गुंजलदार बनादेन किया। पारदे डिया डियो विग्यानिया ने अगनी पंच मिजायल दी सफल अजमाईश कीती जिस्तवाद परदान मंत्री ने विग्यानिया नो वदाई दिन दे आ के हा। किमिशन दिव्यास्तर दी सफल अजमाईश दी लई रख्या खोज दे विकास संगठन दे वग्यानि वदाई दे पातरहन मल्टिपल इंडिपेंडेंटली टार्गेटेबल रियेंट्री वीकल तकनीक दे नाल लैस देश विचबनी अगनी पांच मिजायल दी पहली सफल अ पंजाब कॉंगरस दे पर दा अनमरिंदर सिंग राजा वडेंग ने मांग कीती के किसाना दे मुद्धे ते निंदा परस्ताव पेश कीता जावे सतातारी तेर वल्लों भी कुछ विदायका ने किसानी मुद्ध्यां दी हमायत कीती ता स्पीकर कुलतार सिंग संध्वा ने दसया कि किसान सारे देश दे किसाना दे दुकान दारां दी लडाई लाड रही ने जहे विच उस सारे सूब्यां देवधा अनसबा स्पीकरा नो किसाननी मुद्दे ते चिठी लिखनगे, स्पीकर संध्वा ने शंबू बोडर ते जखमी हुए कि बच्चे दे इलाज वास ते अपनी एकमी ने दी तन खा देन दा एलान वी कीता, इस्तो बाद बच्चे दे इलाज वास ते कॉंग्रस विदायक मरिंदर सिंग राजा वडेंग, अकाली विदायक डॉक्टर सुखविंदर सुखी अते आप विदायका इंदरजीत कॉर्णे वी वित्ती मदद देन दा एलान कीता, वडेंग ने कहा के बजट सेशन दे विचे किसाननी मुद्दे ते क आरे गल कीती क्योंकि ओक कंजूमर रास्ते ते पंजाब दे लोगां दी लड़ा ही लड़ रहे हैं, देश दे लोगां पार मेरी बेंटी है कि काफी देन होगे सदन दू चल दे हैं, साधी किसानना दे उत्ते हैं, असी किसे परकार दी, कोई बैस नहीं रखी, मैं नू ला कार दे ते हर्याना सरकार दे खलाव, जिस परकार दा वतीरा होना ने कीता, बाडर ते सानु ए बनाता कि यसी पाकिस्तान चों जिमें पाकिस्तानी है, सो एरे ते मैं समझना है कि जरूरी बैस निंदा पसाब लेके होना चाहिए है, ते ऐसे तरह ही किसान जड़ा है, अग मैं समझना कि सरकार किर्पा करके किसाना दे वाल विछेश ते आंदे विदा अनसबाद वेच कल पेश कीतिया, तिन रिपोर्टा ने क्रोडार रपए दे कुटा लेया देवी पाज देड़ देते, विदा आयक गुर्पित सिंग बनावाली ने सैकार ता ते सनाल जुडिय गतिविदियां समंदी रिपोर्ट पेश कीती, जिस विच सिद्धी अफसर शाही ते उंगल चुकी गई है। स्थानक सरकारा विपाग विच पैनल ती रखेगे वकीलां दा मुद्धा वी चुक्या गया, रिपोर्ट विच कहा गया के विपाग वल्लों जो वकील अदाल्ती केस लड़दे ने उन्हों दिस मिख्या होनी चाहीं दिया। कीते जान्दा स्वाल कीता तर लोक निर्मान मंत्री। हरपा जिन सिंग ने जवाब दिता के पटेला शेर विच दास अलोटी अपनी मयातो वदसमा रहन कारण न जायस तोरते रहे रहे ने पिछले एक साल दे विच नौ के संच कारवाई कीती गई है। मंत्री हरपा जिन सिंग ने एवी दस्या के सापका खजाना मंत्री मनपित बादल दी सेक्टर दो विचली कोठी विचो सोफेती कुरसियां गायब ने उना चिठी वी लेखिया। इस मौके विरूदी तरदी लीडर परताप सिंग बाजवा ने सरकार नो केर्दया केहा के जो चंडीगर दे विचल सरकारी कोठीयां कैबनेट वजीरा दिया ने उना दी अलोटमेंट होर व्यक्तियां नो कारदती गई है। इना कोठियां दे वेच रेंदा कौन है तिन नाम ते कीदे अलोटने। विधा अनसवा दे वेच कल वी विरूदी तर ने वौक आउट कीता। दे रोले रपे दोरान कल स्पीकर वी चुप ही रहे। स्पीकर कुलतार सिंग संधवा ने कहा कि कॉंगरस ना विशेशदकार मता मिल गया। इस मामले ते विचार करांगे। इस ते कॉंगरसी विधा एक स्पीकर दे असन मूरे आगे ते वौक आउट कार देता। ते कल पंजाब राज चोन कमिशन सोथ बिल दोहुजार चौवी नू सदंध वेच पास वी किता गया। शम्बू ते खनौरी बॉर्डर ते लगे किसाना दे मोर्चियानू कालू पूरामी ना हो जुगा। आज उनतीमा देन है। लगे मीने 13 फरवरी नू किसान इना बॉडरा ते पहुंचे सी। इस दरम्यान उनना ने दो वरी दिली जान दी कोशिश की थी। पर हर्याने दी खटर सरकार ने किसे वी हालत विच किसाना नू जान नहीं देता। पावे उनना नू रोकन दी लेई पोलिस नू गोली वी चलौनी पई ते उस गोली दे वेच कई किसान जखमी होए ते एक नौजवान किसान शुब करन सिंग दी जान चली गई सी। पावे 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 सेंटर सरकार ने किसान दी खिलाफ नहीं दा फैसला लेले आसी कि जदो तक सरकार खोद बौडर नी खोलेगी ओदो तक किसान दिली नहीं जानगे। पंजाब दे बौडराँ ते ही डटन दा फैसला ले आगया जिस्तो बाद हुन खनौरी ते शंबू बौडर ते किसान पक्किया ठारां बना ओन लगीने। मोर्चे ते पिछले कुछ दिना तो स्टेज बना आई जा रही सी जस्ती शुरू आत आज होवेगी। विने पर तोपा मेटरालियां जोड के ही स्टेज बना आई जान दी रही है पर आज शंबू बौडर ते बाकाइदा लोहे दी जड़ी स्टेज बना आई गई है। उस तो मंच दा संचालन होवेगा। स्टेज दी चड़ाई ठारा गुणा वी फोट रखी गई है। ते पंच फोट ये उच्छी है। किसाना नूँ जे रोक्या गया ता असी विरोध करांगे। उना क्या के जित्थे जित्थे भी किसाना नूँ रोक्या जाएगा ओथे ही रेल्वे ट्रैक जड़े होणगे स्थाने के उना ते किसान जाके बैठनगे। रेल्वे ट्रैक जाम कीते जानगे। जित्थे भी किसीनों रोक्या जाओगा उत्थे ही 14 मार्च दी शाम दी चार वजे तक रोस मुजारे कीते जानगे। जित्थे भी किते ही 14 मार्च दी शाम दी चार वजे तक रोस मुजारे कीते जानगे। जित्थे भी किसीनों रोक्या जाओगा उत्थे जानगे। उत्री पूर्भी सुबे में गाल्यादी राश्ता ने शिलॉंग दे वेचे सिख पाईचारे दी अबाद्धी वाली कलोनी दी नेडे बामतमा का मामले वेचे पोलिस ने तमाका करनवाले व्यक्ती बारे जानकारी देन वाले नूँ एक लखर पये दा इनाम देन दा एलान क गीता है बामतमा की कारण सिख पाईचारा चिंतत है ते सिखानिया वड़िया सिख संस्थामा वाले मदद दी चाक नाल देख वी रहे है हरीजन पंचायत कमेडी दे सकतर ते गोईद्वरा कमेडी दे परदान गुरजीत सिंग ने दसया के होन तक इस बामतमा का मामले खद्शा पर गटाया के ए उसे दैशत गर्दी जथे बंदी दा कारा है जिस वलो सिख पाईचारे नू रहाइशी कलोनी खाली करन देई तम की दिती गई है उना क्या के दैशत गर्दी जथे बंदी देवलों ए जड़ी कारवाई है बामतमा के वाली एक चितावनी दे आफी चिंतत है इस बंदी केंदे सी श्रीय कालताक साहव दे जथे दारनों वी जानू करवा रहे हैं मदद दी अपील भी करांगे दिल्ली गुर्दवरा परबंद कमेटी तो भी मदद मंगी गई है शिलॉंग पोलिस दे सुबडेंट रितुराज रवी ने तमा के बारे पंजाबी लेन निडे इतमाका कीता गया तमाके कारण कई मारता निया खिड केंदे शीशे भी टोट गे लखन सिंग नाम दा एक व्यक्ती जख मी भी होया उना क्या के इतमाका करन दी विधी पाबंदी शिदा जथे बंदी एच एन एलसी वलों पहला किते गे इतमाकें द बाद चिठी लिखके 13 मार्च तक मुलाकात दा समा मंग्या सी पर 2-3 दिन लंगण तो बाद भी CM दे वलों कोई जवाब ना देते जानते हुन सब कमेटी ने मुख मंतरी पगवांतमान नो एक वरी फेर चिठी लिखके तुरंत मुलाकात ले समा देंदी मांग कीती हैं पांच मेंबरी कमेटी दे मेंबर अते श्रोमनी कमेटी मेंबर एडवोकेट पगवांत सिंग से आलका ने दसया कि 9 मार्च नो CM साब नो मिलन ले समा दें ले चिठी लिखी सी 3 दन बीज जान तो बावजुद वी पंजाब सरकार जा किसे वी सरकार यदकारी ने सब कमेटी मेंबरा ने सरकार नो याद करवां दे ले 11 मार्च नो मुड चिठी लिखी है कि सरकार मामले दे गंबी इरता नो समझे नजरबान सिंग जेल दे विच पो खड़तालते ने उनना दे परवारिक मेंबर अमरसर दे विरास्ती मार्ग ते पो खड़तालते बैठे ने हालत खराब हो रही है पर दुख दी गाला कि सरकार ने साजशी टांग नल चुप तारी हुई है पंजावदीयाँ वडियाँ ख़बरान दे इस खास बुलेट न दे विच को छूर ख़बरा विस्थार दे नाल पंजावदी स्यासा दे नाल जुडियाँ वडियाँ जानकारिया थो अनू देतने हा आमादमी पार्टी ने दिल्ली अते हर्याना तो बाद हुन पंजाब दे विच वी अपनी चोन परचार मोहिम दा अगास करदता है असली खास तौरते दिल्ली दे मुखमंतरी अर्विंद केजरीवाल पंजाब पॉंचे साहिब जादा अजीत सिंग नगर मोहाली दे विच पंजाब दे मुखमंतरी पगवंतमान दे नाल अर्विंद केजरीवाल ने लोकानों अपील कीती के पंजाब दी शान उच्ची करण दिलेई एस्वार आमादमी पार्टी दे हक विच लोकसबा दियां 13 दिया 13 सीटाओन दी चोड़ी पादेओ ते 13 जीरो नतीजा देओ आमादमी पार्टी दे हक विच केजरीवाल ने चोणा देली नमा नारा विदता संसच वी पगवंतमान खुशाल पंजाब ते वदे गिशान मुखमंदरी पगवंतमान ने पर उसे दिली अपने आका आर्विन केजरी वालदा तानवाद कार दे हुए के हाँ के हुण मेरी जिम्मेदारी होर वी वद गई है तो आज इस स्लोगन के साथ हम पंजाब में अपना कैम्पेन लॉंच कर रहे हैं संसद विच्वी बagवंतमान खुशाल पंजाब ते वदे की शान संसद विच्वी भगवंतमान खुशाल पंजाब ते वदे की शान और दूसरे स्लोगन जो पहले की दिन से चला रहा है पंजाब बनेगा हीरो इस बार तेरा जी केजरिवाद साहब ने जिनने गेड़े पंजाब चलाए ने शायद दिल्लीज काट पंजाब ज्यादा उन्देने जदों भी बलाई है ऐसी कि स्कूल आफ एमिनेस दों करने जी आम आदमी क्लीनिक त्यार ने जी विकास दिक रांती 800 क्लोड पिए दा खुशे अरपोज देना है जी मेरिकल काल जान देद काटन करने है जी ए ओधी कमेंट कहने चलो रखो पंजाब दा प्रोग्राम क्योंके इनननों भी पंजाब ना प्यार है कि पंजाब ने आम आधी पार्टी दा बुट्टा है ओधी जड़ होर मजबूत कीता है तेहों जदों 13 13 जड़े पत्ते होर निकल आए तसाड़ा जड़ा है आमानी पार्टी दा जड़ा बुट्टा है एह होर शांदार होगा एह होर फालदार होगा क्योंके मानदारी ते पार्दस्तन सरकार है इस मौके केजरिवाल ने वड़ा इल्जाम लाँदे होई दावा कीता के पंजाब दे वेचस साड़ी सरकार डेगंडी साज़े शो रही है राजपाल मुखमंतरी पगवंतमान नो कामनी का रंद दे बीजेपी दावा कर रही है के उसनों 370 सीटा आ रहे हैं ने उननों तो पड़ा वोट नहीं चाहिए दा तुसी 13 सीटा जुता के पगवंतमान दाहत मजबूत करो आपको हम अपना मालिक मानते हैं हमें आपका वोट चाहिए जिसको वोट चाहिए उसी को दो जो कह रहा है मेरे को वोट ही ने चाहिए उसको वोट क्यूं देते हो जो कह रहा है मेरी तो 370 आ रही है उसको बोल आँ वही तो 370 ले ले अपनी जहां जाके लेनी है लेले उनक आपका वोट नीचे हमें आपका वोट चाहिए सवर्गिया प्रकास सिंग बादल प्रमात महना हुई आत्मानु शांती देवे श्रदा अंजली समरो उनना दासी दोत ना मेरा लई गेने उथे इत्वी पता लगदा है कि इन्ने पटके होए ने सुपनेच भी आई यंदा केजरिवाल सुपनेच आई यंदा भी की होई अगली वारी ये जड़ियो हो उमीदवारां दे नाम एलानन दी है इस देली आम आदमी पार्टी दी वरकिंग कमिटी दी मिटिंग होण दी भी खबर मिली किया लाया जा रहा सी के इस मिटिंग दे विच पंजाब दी सत मवजूद दा संसद मेंब्रा दे नामा दे चर्चा हो सकती है तरन दिया टिक टाँ फस भी सकती है तो आम आदमी पार्टी ने था पंजाब्फ दे विच्श चोंड पर 4 विट दता है, सारे में हीं पार्टी है सरगर्फ नजर आ रहे हैं, इस दर्मघ्रस पार्टीτι वर्किंग कमिटी थी पेर मिटिंग हों दी खबर मिली है, कॉंग्रस पार्टी ने थोड़ी दिन पहला उंतारी नावां दी एक लिस्ट है, जड़ी पहली लिस्ट जारी कीती है, ते पंजाब दा हाले कोई भी नाम अनौस नहीं कीता गया, ते जड़ी मुझूदा मिटिंग है, इस दे विच क्या कॉंग्रिस पर दान, अमरिंदर सिंग, राजा वडेंगा ते परताब सिंग, बाजवा जड़े ने ओवी मिटिंग दे विच शामिल हो रहे ने, इस जड़ी कौमी पता दी मिटिंग हो रही है, साथ संसत मेमरा दे विचों, अमरिसर खडूर साहिब, श्री अनंदपूर सा दाहिब दे जिस वीर सिंग डिंपा, इना दे नामा दी खासी चर्चा चल रही है, पता लग रहे है कि रवनीत सिंग बिट्टू होना दी सी टैजडी हो सेफ है, उना दी टेक टैजडी होना नो मिल सकती है, आमादमी पार्टी है ते कॉंग्रस तो बाद काली दल भी पिछ नहीं है, श्रोमनी काली दल दे पर दान सुबीर सिंग बादल ने अपनी पंजाब चाओ यात्रा गिदर भाहा हलके तो मोड शुरू किती है, किसानी संगर रश करके इसनों मुल्त भी किता गया सी, होन फेर शुरू किता गया, पहले पढ़ा दे विचे यात्रा माजे दे पिच को मी सी, ते होन इसनों गिदर भाहा तो शुरू किता गया, लंगे दिन पर का सिंग बादल दी बरसी मौके सुबीर सिंग बादल ते पंजाब बीजेपी दे पर दान सुनील जाखर ने दो आपाटियां दे मोड गट जोड वाल इशारा किता सी, नाम नी लिया सी पर कि जेडे लोग अपा तो बिच्छड भी गए है, उनना उनना प्यार जो उनना ने भापू बादल ने उनना प्यार कीता है, उस प्यार नो देखके ही सारी कौम कठे हुई है, चंडे थले कठे हुई है, एक ताची ताकत अपनी एक ताची ताकत है, तो ऐस करके अपा सारी पार्टी पन करिए कि बादल साथ दी सोच काली दल दी सोच पन दी सोच नू अप बरकरार कैम करिए और में चे वो कोई political alliance नहीं सी गा साब वो कोई वोटा वास्ते alliance नहीं सी गा वो alliance गा जिस पामर्चों पंजाब निकल के दौर्चों गुजरिया सी गा वो सीदे दाके तो लेके चेनमे तहीं जिड़े हलात पंजाब चे बापरे सी जिस किसम दा जैर जिस किसम दी दो फाड जिस किसम दी एचे ओ काड़े दिन जिस तरह वज़ दे है उन्हा जो पंजाब निकले है सीगा ओदो मलम लान दी जुरूर तिसी की साथ अब पाई चारक सांज बनी रवे मैं सलाम करता हूँ स्पिरिट नुसाब मैं समझ जाए गुरू महराज दे जो क्या सीगा मानस की जाथ सबय को पहचान बो दो दन पहला बसी पिठाना दो कॉंग्रस दे साबका विदा एक गुर्पित सिंग जीपी दे आमादमी पाटी विच शामल हूँ नू लेके जीपी दे दल बदलू दा सफर दिखाया गया गुर्पित जीपी पहला काली दल सान फिर्मान प्रिदी पीपी दे विच गई पीपी दे विच चलेगे उस तो बाद कॉंग्रस दे हूँ आमादमी पाटी विच शामल हूँ ने ते कैप्शिन दे विच खेरा नी लिखिया पगवंतमान जी जरा दस्यों हुन तितली कौन है दरसल चल दे बजट सेशन दे विच पंजाब दे मुखमंतरी पगवंतमान ने खेरा नू दल बदलू दास्तेयां तितलीयां दे नाल तोल ना कीती सी के तितली कदे किसे फोलते कदे किसे फोलते बैजा दी है खेरा ने कमेडियन बंद वारे सुचया सी ना मुख मंतरी बंद वारे मांद इस व्यांत एक पर चारक ने सकते तराज जाहिर कीता सी ते ओस इतराज नो अग्य बताओ दे हुए खेरा ने कहा कि जदो किसे गालदा पता ना होवे ता उसनों अपने सामना तोड मुरोड की पेशनी करना जाहिंदा खेरा तो इलावा श्रोमनी कालेदाल दे सीनियर लेडर बिक्रम सिंग मजीठिया ने भी मुख मंतरी पगवंत पान ते अर्विंद केजरी वाल दाएक वीडियो जारी करके तांच कस्या है इस वीडियो दे विच पगवंत पान डेट साल पहला पंजाब आय पर जिवाल जी की डॉक्टर गुर्प्रीत कौत और इगाल मान दे हुए पगवंत मान नू राद दा खाना नहीं देनगे मजीठिया ने वी लजाम लाया के पगवंत मान हर्याना दे हाथा मिच खेट रहे ने कॉंग्रिस ने एक और विदा आय के परगट सिंग ने मुख मंतर पगवंत मान ते एक होर मुद्दे नू लेके तंच कस्या है कंपीटर दे आपकान दे विरोध परदर्शन दा हवाला देना क्या है के सीम पगवंत मान हर्याना दे विच पंजाब दे फोक के सिख्या मॉडल दा जुमला सुना रहे सी पर पंजाब दे आपकताई थे रोल पंदरा स्तंबर दोसदार बाई नू कंपीटर दे आपकानू दवाली तोफे वजों कीता एलान मजाख बनके रहे अपनी अमंगा मनवान देली मेटिंगा का दे कंपीटर दे आपकानू डेट साल बीद गया इसी तरह कॉंग्रस दे एक होर विदा एक तिस आपका उप मु कोशिश कर रहे हैं तुसी चोपतार के बैठे हों तुसी जमीनी पदरते पंजाब नू कंगला कर रहे हैं विदान सबच विरूदी तर्दे लीडर परताप सिंग बाजवा ने सीम पगवांत्वा नो एक वार फिर तो चोन लड़न लई चैलेंज कीता है कि जित्तों तुस वाली जानकारी सामने आई है एक जनवरी तो नौ मार्च तक अठवनजा सोदे करीब लीडर बीजेपी दे विच शामिल हुए ने इना विच साबका विदा एक साबका मंतरी ते साबका संसद मेंबरां तो इलावा जिला पंचायत परदा आन कॉंसलत ते समाजिक एसल बीजेपी ने दूसरीयां पार्टियां दे लीडरा नो अपनी पार्टिच शामल करन दे लिए एक नवा जोइनिंग ग्रोप बनाया है लोगसभा चोणा दे विच बीजेपी ने हरे एक बूस दे एक वनजा फीस्ती वोट शेर हासल करन दा टीचा रख्या इसदर में जान बीजेपी संसद मेंबर अनन्त कुमार हेगडे निक है के पार्टी 400 सीटां जितके समिधा अंधी परस्तावना दे विचोत्ता रम निरपक शब्द हटा अनली समिधा अंधी विच सोध करेगी कॉंगर्स वलों जोडे गए बे लोडे वादे नू हटा अनली संसदे द सदना चे दोति हाई बॉमा दिलोड होएगी एस ते कॉंगर्स लीडर राहूल गांधी ने दावा किता है के बीजेपी संसद मेंबर दी कते तिपनी परदा अनमंतरी नरेंदर मोधी ते संग परवार दे लू के हुए इराध्यां दा जंतक परगटावा है लोग सबा परखेकर केश जहा हा जान्दां खर्चा साढड़े 5 लुकर पैये तो सवा 5 लुकरप्ण पर प्रति पकंटा हो सकतै है लिडिकोप्टर दा प्रतिकंटा चार्च लागपग 12 लुकर पैये दा होवेगा तो येना देना देवेच लीडर पाणी दे वांगु पैसा वहा रह इससे करके जहाद जान्दी हेलिकॉप्टरांदी जड़ी मांग गया हूँ चाली फिस्ती तक वाज गया। अनिल सरीन ने दस्या के समराळा चौंकतो लुद्याना कार्पोरिशन सरहाद तक नौसो उन्ताली क्रोड रपई दी लागत नार बाणवाले तेरा किलोमेटर लंबे एलिवेटर्ड हाईवे दा उदकाटन कीता जावेगा। इस मामले दे विचे डेरा मुखी खलाफ और ट्रायल कोर्ट वेचे चाल रही परसीडिंग ते हाई कोट ने कैने रोक लाद ती है जानि के हेटली अदालत दे वेचे चाल रहे केस दी सुनवाई ते रोक लाद ती है फिल हाल इस मामले दे पंजाब ते हराणा हाई कोट ने उतले बैंच कोड पेस देता है देरा मुखी दे वलो इस मामले दी सीबिया तो जाँच करवाँ दी मंग किती गे सी इस मामले दी जाँच लगातार चल रही है वेद भी मामले दे वेच जिन्नियां भी चाँच शीटां दाखल किती हैं याने उना दे वेच डेरा सिरसा दी एहम पूंक्या दसी गई है बाग जुद इस ते पंजाब रहाणा हाई कोट ने वड़ी राहत देती है चंडिकर नगर नेगमदियां चोड़ा दे वेच जिमे पार हंगामा होया सी ओस से तरा F&CC दे दे वी बढ़ा हंगामा होया नगर नेखम दे वीच वेत त्य ठेक का कमेटी दियां चोड़ा होनी असी इस तो पहला ही सदं देवेच कॉंगर्स आमादमी पार्टी अते होन करके चोन नहीं होन दती मेर कुलदीप कुमार ने कहा के बीजेपी नू सारे कायदे कानून होन याद आ गए ने जिस तना पिछले दो साला तो यह पर किर्याद चाल रही सी ओधों एदा कुछ नहीं किता बीजेपी दे कॉंसलर आग सौरभ जोशी ते कमवर राना वलो मं जाब युनिवस्टी तो आये अकाउंटिंग अफसर सुनील कुमार नू वारी वारी पुछिया गया जिसते हंगाम में हो गया ते फिर हंगाम में तो बात जदो वेतते ठेका कमेटे दिया चोना शुरू हो जया तब आड नंबर एक तो आप दी कॉंसलर जिसंदर कॉर ने वापस हो ओन दिवाजा करके कमेटे वीच आम आदभी पार्टी दे काट चूरू दे तिन मेंबर ने बीजेपी दे दो मेंबर शामिल हो जोएने ते चोन दोरान आप कांग्रस आते बीजेपी दे कॉंसलर ने विचाले तक का मुकी वी होई कॉंसलर नू वक करन देली मार् यानि के एक संकेत है के एतकी शायदो चोन जाता नहीं लाट रही जा फिर उनावन टिक्ट ने मिल रही चंडिगड पीजी आई तो HIV पीडत और ता देले चंगी खबर है के ए और ता होन दब्बे होई वाइरल लोड दिनाल सेतमन्द बच्चिया नू जनम दे सक दियाने पीजी चंडिगड दे ए यार टीसी दे ताजा अंकडे मुताबिक जनवरी दोजार चौवी तों HIV पर बावित स्तानवें फीस्ती मरीजा नू केंदर देवेच एंटी रेट्रो वाइरल इलाज देता जार है जिसते बहुत वधिया नतीजे सामने आ रहे हैं एंटी रेट् पंजाब ते सिखी दा मानवदा अनवाली खबर हैं निजलेंड फॉज देवेच सिख जवान मन सिमरत सिंग हुन देश देवलों सिंगा पूर वेच एसे एफटी आई मिल्टरी इंस्टिूट देवेच होई ऑफिसर कैड़िट कमिशनिंग प्रेड देवेच पॉसिंग द कमिशन पदर दा रायक मिले नौजवान निजलेंड फॉज दी होकी टीम देवेच मन सिमरत सिंग वजों केस की बन के दस्तार बन के होकी मैदान देवेच पॉलिस नाल खेड़ दा रहे हैं सिख कॉम दे लेई पंजाबियां दे लेई मानवाली एक होर खबर है कि अमन सब तो मशूर फोर बस मैगजिन देवेच ती में स्थान दे आया है यानि के दुनिया दे टॉप ती बंदयां देवेच ए नौजवान शामिल होया है जिस दी उमर भी हाले 30 साल नहीं जर्मनी दे रहनवाली डॉक्टर अमन दीप सिंग फूचर डॉक्टर दे सया संस्था अधे CEO दे नाल, Startups दे नाल, Startups दे नाल एक सफल सनतकार वजोवी मशूर हान यानि के इह नौजवान 30 साल तो भी काटो वर दा है पारे बहुत इस सफल बिजनसमैन है 25 साल दी उमर दे विच अमन दीप ने डॉक्टर दी पड़ाई पूरी किती ते होन इस वक्त उद्धमी दे तौर ते एक मिलियन यूरो तो वाद दा सलाना टर्नोवर करनवालियां कंपनिया नू साम रहा है अमन्दीप सिंग नू जर्मनी दी राश्रुपती वॉल्टन श्टायन मायर दे वलोवी सनमानित किता जा चुके है और दा नाम आस्ट्रिया दी फोर्बस मैग्जिन दे विच अंडर थर्टी दी लिस्ट दे विच शामल किता गया सिख पाई चारे देले एक होर मानवाली खबर अमरीका तो आई है जर्सी सिटी मुनसिपल कॉंसल ने अप्रयाल मी नू सिख विरास्ती मी निवजो मानता देंदा मता पास कर देता है इसता मक्सद है सिखान दे योगदानों लोका तक महँचाना नू जर्सी सिटी देनार पास कीता है उने के जरूरी खबर थोड़े उना सारयां देले है जिड़े अपनी आमदन दा टेक्स पर देने पर टेक्स पर अंदे विचे जे तुसी लापरवाही कार दे हो ता थो आनू जेल भी जाना पैस सकता है दिली दी अदालत ने दो क्रोड रुपई दी आ साल 13-14 दौरान दोशियां दो क्रोड रुपई देते गे हालांके बुलांकन साल 14-15 ले आमदन दी कोई रिटर्न ही मुल्जम दे वल्लों दायर नहीं कीती गे चार मार्च नो सुनाई होकमा देवेचे जाज सामने दोशी औरत तो पांचासार पई दे जर्माने नाल शेमी ने कैदी सजा सुनाई है हालांके अदालत ने उस दी अर्शी ते विचार करन तो बाद और ती दना दी जमानत दे दती पंजाबियां वडियां खबरां दे इसकास बुलेटन दी वेच थ्वाड़े साब तो इजाज़त चौने या तानवाद